हमारे जीवन को सुचारू रूप से चलाने के लिए हमारी कुंडली में दो ग्रहों का बलि होना अनिवार्य है। सबसे पहले तो गुरुदेव हैं, गुरुदेव का बलि होना जरूरी है। दूसरे कौन है? शनिदेव। शनिदेव देखिए, गुरुदेव के गुरुदेव यहाँ पर बैठे हुए हैं। गुरुदेव की राशि दो हैं, तीन जगह गुरुदेव का प्रभाव आपको देखने के लिए मिलेगा, आपके कर्म में, आपके लग्न में और जहां पर बैठे हुए हैं आपके धन भाव में। ये मंगल की राशि है और इनके मित्र की राशि है। वहीं शनिदेव क्या है? शनिदेव देखिए परोक्ष या अपरोक्ष रूप से यहाँ का कारकत्व लिए हुए होते हैं, क्योंकि ये दसम भाव है। दसम भाव आपके कर्म का भाव है, कर्म का श्रेय जो है वो शनिदेव के पास होता है। अब यहाँ पर देखिए गुरु और शनि दोनों ही फिफ्टी फिफ्टी प्रभाव लिए हुए हैं। अब गुरुदेव यहाँ पर अपना नक्षत्र परिवर्तन करने वाले हैं। अब ये इस समय पर 16 मार्च को अपना नक्षत्र परिवर्तन करेंगे। नक्षत्र परिवर्तन के बाद आपको किस तरीके के प्रभाव देखने के लिए मिलेंगे, आपके साथ क्या-क्या अच्छा होगा, प्रबल राजयोग की स्थिति बनेगी और इनकी डिग्री जो है वो बढ़ चुकी है। वहीं शनिदेव जो है ये भी आपके लिए बहुत अच्छा करने वाले हैं। तो नमस्कार दोस्तों, अगर आपके यहाँ पर 12 नंबर बना हुआ है तो ये राशिफल आपके लिए, कुंडली में कहीं भी चंद्रमा के साथ 12 नंबर बना हुआ है तो भी ये राशिफल आपके लिए, कुंडली ना होने की स्थिति में आप नाम राशि से भी देख सकते हैं। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले तो देखते हैं गुरुदेव जी बैठे कहाँ पर हैं। गुरुदेव बैठे हुए हैं आपके धन भाव में, जो आपके संचित धन का भाव होता है, आपके कुटुंब का होता है, आपकी वाड़ी का होता है, आपके पैतृक संपत्ति का होता है, आपकी बैंक होता है। यहाँ पर बैठकर गुरुदेव आपके लिए क्या क्या करेंगे। सबसे पहले तो गुरुदेव यहाँ पर बैठे हुए हैं तो आपकी वाणी में देखिए, वाणी में बहुत नम्रता होगी, बहुत मधुर आपकी वाणी होगी, ज्ञानपूर्ण आपकी वाणी होगी। आपकी वाणी जो है सारे बिगड़े कार्यों को बनाने वाली होती है। देखिए जो भी आप जीवन जीते हैं उसमें वाणी जो होती है आपके जीवन का, आपके व्यक्तित्व का आईना होती है। वाणी से ही आपके लोग प्रभावित होते हैं या फिर आपको अवॉइड करते हैं। अब पंचम दृष्टि आपके शत्रु भाव पर जारी है और यहाँ से शनिदेव भी अपनी सप्तम दृष्टि डाल रहे हैं। तो शनिदेव देखिए इस समय साढ़े साती बनाकर बैठे हुए हैं, थोड़ा आपको निगेटिव प्रभाव दे रहे हैं, आपके खर्चों को बढ़ा रहे हैं, आपके कोर्ट कचहरी के योग बना रहे हैं और आपके विदेशों के योग भी बना रहे हैं। अब जब साढ़े साती बनाकर आपके षष्ठ भाव को देखेंगे तो इस समय आपके षष्ठ भाव में यानी शत्रु पक्ष आप पर हावी होने का प्रयास करेगा, किंतु गुरुदेव यहाँ पर बैठकर आपके शत्रु पक्ष को परास्त करेंगे। आपके जितने भी ऋण हैं उनको गुरुदेव यहाँ से दूर करेंगे। ऋण के अलावा देखिए यहाँ पर शनिदेव क्या है, आपके कंपटीशन, प्रतियोगियों को, प्रतियोगिता तो देखिए हर क्षेत्र में आपको देखने के लिए मिलेगी, चाहे आप जॉब वाले हों, बिजनेस वाले हों, स्टूडेंट हों, कोई भी वर्ग से हों, गृहिणी भी क्यों ना हो, आपको प्रतियोगिता हर क्षेत्र में मिलेगी। गुरुदेव यहाँ पर बैठकर आपकी जितनी भी आपकी षष्ठ भाव से समस्याएं आ रही हैं सबको दूर करेंगे। अब गुरुदेव का क्या है, देखिए सबसे पहले तो गुरुदेव जब यहाँ पर बैठे हुए हैं तो सप्तम दृष्टि यहाँ डालेंगे। तो ससुराल जनों से आपको अच्छा लाभ हो सकता है, अच्छे गिफ्ट मिल सकते हैं, पैतृक संपत्ति का आपको लाभ होगा, आपको गुप्त धन मिल सकता है। गुप्त धन से मतलब ये तो नहीं कि जितने मकर राशि के लोग हैं सबको गुप्त धन मिल जाएगा। हो सकता है आपने किसी को धन दे रखा हो, उसे आप भूल गए हो, बार बार मांगने के बाद भी व्यक्ति ने ना दिया हो, अब उसकी स्थिति बन गई हो और वो चलकर आपको धन देकर जाए, आप उसे भूल चुके हो। क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि आप धन दे देते हैं और आपको पता नहीं रहता है। इस समय पर आपकी गुप्त विद्याओं के प्रति भी रुचि देखी जाएगी। कुछ ऐसी चीज़ें आप सीख सकते हैं इस समय पर जो गुप्त विद्याओं में आती हैं, जैसे मेडिकल लाइन हो गया, चिकित्सा का क्षेत्र हो गया, या फिर ज्योतिष का क्षेत्र हो गया। ज्योतिष में कई सारी तंत्र मंत्र होते हैं, विधाएँ होती हैं बहुत सारी। इनमें से किसी विधा के प्रति आप आकर्षित हो सकते हैं, इसे सीख सकते हैं और करियर के रूप में अपना सकते हैं। नवम दृष्टि गुरु की सीधे अपने घर को देख रही है, यानी कर्म भाव में, कर्म भाव में आपके बहुत अच्छी स्थिति आने वाली है। तो इस समय गुरुदेव क्या है, कृतिका नक्षत्र में प्रवेश करने जा रहे हैं। जब ये कृतिका नक्षत्र में प्रवेश करेंगे तो कृतिका नक्षत्र में प्रवेश करके देखिए, कृतिका नक्षत्र जो है प्रथम चरण में प्रवेश करेंगे और प्रथम चरण गुरु के नवांश का है, यानी कि गुरुदेव अपने ही घर में महाबली होकर जा रहे हैं। अब ये यहाँ से आपके कर्म क्षेत्र को देखिए, कर्म क्षेत्र को देख भी रहे हैं और स्वयं की राशि है। कोई ग्रह हमें अपना संपूर्ण प्रभाव कब देता है? जब वो स्वयं के घर को देखे, उच्च की राशि में बैठा हो, तभी अपना संपूर्ण प्रभाव देता है। अब गुरुदेव यहाँ पर देखिए अपने मित्र के घर में बैठकर अपने ही घर को देख रहे हैं। अब इस समय गुरु की डिग्री भी जो है 20 से ऊपर हो चुकी है, तो आपको बहुत अच्छे लाभ मिलने वाले हैं। आपके कार्य क्षेत्र में बदलाव कर सकते हैं, आपके कार्य क्षेत्र से आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त हो सकता है। आपके कार्य क्षेत्र में नौकरी में आप स्विच करके दूसरी कोई अच्छी मनचाही जॉब करना चाहते हैं तो इस समय आप मनचाही जॉब कर सकते हैं। काफ़ी लोगों ने मुझसे पूछा था कि आप विवाह के बारे में बताएं कि मीन राशि वालों का विवाह कब होगा। तो विवाह के लिए देखिए मैं यही कहना चाहूँगी, गुरुदेव के राशि परिवर्तन के बाद आपके प्रबल योग हैं विवाह के। अगर आप इस समय विवाह योग्य आयु रखते हैं तो गुरु का जो ये राशि परिवर्तन होने वाला है तब आपके बहुत अच्छे योग बनेंगे विवाह के। देखिए आपकी ये भी स्थिति बनेगी चट मंगनी पट ब्याह, क्योंकि शुक्र के घर में बैठकर गुरुदेव अपने सप्तम घर को देखेंगे जो विवाह का घर होता है। अब आज तो हम यही बात करने वाले हैं कि आपके कर्म क्षेत्र से जुड़ा हुआ क्या डिसीजन ले रहे हैं गुरुदेव। तो आपके जो बिगड़े हुए काम थे, कोई कार्य ऐसा था जो आप बहुत समय से करना चाह रहे थे कार्य क्षेत्र में और आप उसे नहीं कर पा रहे थे, कभी पैसों की तंगी की वजह से या फिर कभी किन्हीं अन्य स्थितियों की वजह से आप उस कार्य को शुभारंभ नहीं कर पा रहे थे, आप उस कार्य का शुभारंभ करेंगे और इस समय आपकी लाइफ की स्थितियां भी बहुत प्रशस्त होंगी। देखिए इस समय कृतिका नक्षत्र में गोचर करने के बाद में और अपनी डिग्री, देखिए डिग्री जब इनकी अंतिम आती है गुरु शनि दोनों की, तब ये बहुत अच्छा रिजल्ट करने पर आ जाते हैं और बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देते भी हैं।
तो यहाँ पर आपके लाभ की स्थितियाँ बहुत सुदृढ़ होंगी। कर्म से आप धन लाभ करेंगे और जब आप कर्म से धन लाभ करेंगे तो शनि का आपको भरपूर सहयोग मिलेगा। देखिए, यहाँ पर एक चीज़ विशेष बात है। देखिए, ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी कि यहाँ पर शनि देव जो है आपकी साढ़े साथी बनाकर बैठे हुए आपका, इनका कार्य है आपका धन इस समय संचित ना होने देना और जो संचित है उसे भी निकलवाना। अब ये तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा ना कि आपको कौन सा खर्चा ज़रूरी है, कौन सा खर्चा नहीं ज़रूरी है। क्योंकि देखिए कभी कभी ऐसा होता है, यदि आपकी कुंडली में मंगल निगेटिव बैठे होते हैं तो व्यक्ति शो के लिए बहुत सारी चीज़ें खरीद लेता है। ऐसी चीज़ें खरीद लेता है जिनकी उसे कभी भविष्य में ज़रूरत ही नहीं पड़ती और वो एक कोने में पड़ी रहती हैं। तो यहाँ पर आपको इस समय पर आवश्यक और अनावश्यक में भेद करना है और उन्हीं को चीज़ों को खरीदना है जो आपके लिए बहुत ज़रूरी हो, नितांत आवश्यक हो। लग्न के स्वामी भी आपके गुरुदेव होते हैं तो ऐसी स्थिति में आप बहुत प्रसन्नचित्त दिखाई देंगे। आपका मन जो है इस समय पर शांत और स्थिर रहेगा। अब देखिए, शांत स्थिर के बारे में मैं एक चीज़ हमेशा कहती हूँ कि देखिए, आप शांत स्थिर तभी रहेंगे जब आपकी फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा चिंताएँ समाप्त हो जाती हैं। तब आप खुद को बहुत रिलैक्स महसूस करते हैं और यहाँ पर इस समय पर आप खुद को रिलैक्स महसूस करेंगे। आपकी जो पुराने समय से काफ़ी व्याधियाँ चली आ रही थी वो इस समय पर दूर होंगी। आपके जीवन में खुशियों का आगाज़ होगा। देखिए, वैसे आपके लिए साढ़े साती का चरण भी चल रहा है तो यहाँ पर ये खुशियाँ स्थायी रहेंगी या नहीं, ये आपके कर्माज पर भी डिपेंड करता है। आपको प्रयत्नशील रहना है। जितना आप साफ सफाई से रहेंगे कार्य क्षेत्र पे, घर में जितना पवित्र रहेंगे, जितना अपने विचारों को सात्विक रखेंगे। देखिए, खान पान में बिल्कुल भी अपने कोताही ना करें। इस समय पर जितना हो सके सात्विक भोजन ही करें, मांस मुद्रा वगैरह का सेवन ना करें, क्योंकि गुरुदेव और शनिदेव दोनों देखिए आपके धन के भाव में बैठे हुए, एक व्यय भाव में बैठा हुआ है। यदि व्यय भी बढ़ा दिया उसने तो समझ लीजिए आप कितना भी धन कमाते रहें, एक रास्ते से आता रहेगा, दूसरे रास्ते से निकलता रहेगा। दूसरा क्या है, गुरुदेव संचित धन में बैठे हुए हैं। गुरुदेव अगर अच्छा कार्य नहीं करेंगे तो आपके धन का संचयन नहीं हो पाएगा। तीसरा क्या है, सबसे विशेष और अहम बात, राहुदेव। राहुदेव जो आपकी कुंडली के लग्न में बैठे हुए हैं, ये आपके लिए थोड़ी कष्टदायक स्थितियां उत्पन्न कर रहे हैं। अब देखिए, ये लग्न में बैठकर आपको चिंतित, व्यग्र और अवसाद से भर भरते रहेंगे। किंतु यहाँ पर ये आपको डिसाइड करना है कि आपको गुरु का हाथ पकड़कर चलना है या राहु का हाथ पकड़कर चलना है। देखिए, हमेशा मैं आप लोगों को बताती रहती हूँ कि आपको अपनी लग्न बलि करनी है। लग्न बलि तभी होगी जब गुरु बलि होंगे। गुरु को बलि करने के लिए आपको नितांत आवश्यक है इस समय पर कि आप गुरुदेव के उपाय करते रहें और जितने अच्छे उपाय करेंगे, जितना आपका गुरु बलि होगा, आपके लग्न में बैठे हुए राहु आपको निगेटिव प्रभाव नहीं दे पाएंगे। राहु कितने भी अच्छे हो जाए, मैं हमेशा आपको बताती रहती हूँ, लेकिन लेश मात्र तो इनका पाप स्वभाव रह ही जाता है।
बच्चा क्लास में होता है, जब तक टीचर की नज़र रहती है तब तक वो कुछ नहीं करता, लेकिन टीचर की नज़र बचा कर भी वो कभी-कभी गलत परिणाम शरारतें कर जाता है। तो यही हाल यहाँ पर राहु देव का भी है, क्योंकि ये गुरु के घर में बैठे हैं। गुरु देखिए राशिपति जो है इनका बहुत अच्छा है। अब राशि जिस राशि में बैठे हुए हैं राशिपति इनको अच्छा करने के लिए बाध्य कर रहा है, किंतु राहु की प्रवृत्ति तो आप जानते ही हैं कि राहु की प्रवृत्ति पापमयी है। कितने भी अच्छे हो जाएं लेकिन नज़र बचाकर ये आपको निगेटिव प्रभाव देने से बाज नहीं आएंगे। आपको अपने गुरु को बहुत बलि करना है कि उनकी दृष्टि राहु के हर कार्य पे रहे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको गुरुदेव के लिए, गुरुदेव के लिए बीज मंत्र ओम ब्रह्म बृहस्पति नमः, इस मंत्र का आप एक माला, दो माला, पांच माला, सात माला, ग्यारह माला का जाप करें। ऐसा करने से आपके गुरु बहुत अच्छा आपको प्रभाव देंगे। गोचर में गुरु की स्थिति कितनी भी खराब क्यों ना हो जाए, यदि आप नियमित इन मंत्रों का जाप करते हैं तो आपको शुभ परिणाम ही मिलते हैं। देखिए थोड़ा बहुत जब गोचर में बहुत ज़्यादा खराब हो जाते हैं, आपकी कुंडली में खराब हो जाते हैं, मंत्र जाप एक ऐसा आपका उपाय है कि यह आपकी तमाम परेशानियों को दूर कर देता है। ये मेरा अनुभव किया हुआ परिचित उपाय है। देखिए ज़रूरी नहीं है कि आप ग्यारह माला ही करें, समय नहीं है, एक माला भी कर सकते हैं, किंतु नियमित करें। तीन से छः माह का समय लगता है आपके ग्रह को सही होने में कि अब वो कितना खराब है। बिना कुंडली देखे, बिना गोचर देखे आप इन उपायों को आंख बंद करके कर सकते हैं। मंत्र जाप एक ऐसी, और मंत्र जाप के बल से ही देखिए सृष्टि का विधान चल रहा है। तो आपके लिए ये बहुत ही उत्तम होगा। और इसके अलावा केसर का तिलक मस्तक कंठ जिह्वा पर करें। नहाने के पानी में थोड़ी सी हल्दी डालकर नहाएं। बृहस्पतिवार को पीपल के पेड़ पर तांबे के पात्र में जल जरूर अर्पण करें। शाम को घी का दीपक लगाएं। इनमें से कोई भी उपाय करके और मंत्र जाप यदि आप कर रहे हैं तो आपके लिए अति उत्तम होगा। तो आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।